सहयोगी राजीव मुंबई से और अधिक अपडेट के साथ जुड़े हुए हैं। राजीव, ये श्रद्धा अपने लेटर में भी इस बात को कह चुकी है कि आफताब के माता पिता को पता था कि आफताब उसके साथ मारपीट करता है और वो परिवार वालों से मिलता भी था। आफताब के माता पिता की भी ये मर्जी थी कि श्रद्धा के साथ उसकी शादी हो जाए, लेकिन बेटे को बढ़ावा क्यों दिया गया? आज जो पूछताछ हुई है पेरेंट्स की आफताब के, क्या चीजें निकलकर सामने आई हैं?
देखिए, लेटर में जो बातें लिखी गई थी कुछ उसी तरह की पूरी एक कह सकते हैं ना कि पूरी तरह से उसी घटना उस घटना को वैसे ही अंजाम दिया गया। और जो बातें श्रद्धा ने लिखी थी कि इस तरह से उसके माता पिता आफताब के सब कुछ जानते हुए भी लगातार श्रद्धा पर दबाव बनाते थे, वीकेंड में उनसे आकर मिलते थे। अब तुलिंज पुलिस की तरफ से इस बात की पुष्टि की गई है कि श्रद्धा के श्रद्धा से लगातार हर वीकेंड पर आफताब के माता पिता मिलते थे, उसे इमोशनली ब्लैकमेल करते थे, अपने बेटे की दुहाई देते थे। और इसी वजह से तुलिंज पुलिस ने जब उस एन सी को, यानी सबसे पहले वो शिकायती पत्र दिया गया था जिसे रिसीविंग करके उन्होंने शिकायत करने वाले शख्स को यानी कि श्रद्धा को दिया था, जिसकी कॉपी india tv ने कल दिखाई और उसके बाद में उसकी एक एन सी रजिस्टर्ड की। अगले दिन
ये अपने खेत में दो हज़ार मछलियां पाल के हर छह महीने में तीन लाख तक कमा रहे हैं। आपको भी ये करना है, इनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
पुलिस इस पूरे मामले में एफ आई आर दर्ज करने वाली थी। अगर एफ आई आर दर्ज हुई होती तो निश्चित तौर पर तुलिंज पुलिस की गिरफ्त में उस वक्त आफताब होता, लेकिन उसी रात को आफताब के माता पिता ने श्रद्धा को इमोशनली ब्लैकमेल किया, उसे इस बात के लिए कन्विंस किया कि वो एफ आई आर ना करवाए और इस बात पर कहीं ना कहीं वो इमोशनली ब्लैकमेल हुई, टूट गई। और आफताब से चूंकि वो एक बहुत ज्यादा इमोशनली अटैच थी, अपना फ्यूचर देख रही थी आफताब के साथ, इसी वजह से उसने उस एन सी को, उस शिकायत को एफ आई आर में नहीं कन्वर्ट किया। और छब्बीस दिन के बाद तुलिंज पुलिस का कहना है कि छब्बीस दिन लग गए उन्हें इस प्रोसेस में। उन्होंने अपनी टीम भी भेजी श्रद्धा के घर पर, जब श्रद्धा नहीं आई, लेकिन छब्बीस दिन के बाद वो घर पर दो बार तीन बार गए तो श्रद्धा नहीं मिली, कभी आफताब मिला। तो जब श्रद्धा का उन्होंने बयान दर्ज किया कि श्रद्धा ने कहा कि उसे एफ आई आर नहीं दर्ज करनी है, इसलिए इस पूरे मामले को आगे नहीं बढ़ाया गया। लेकिन सवाल यह होता है कि अगर इतना इस तरह से इतना सीरियस एलिगेशन अगर किसी के खिलाफ लगता है तो तुलिंज पुलिस को सुमोटो भी आफताब को कहीं ना कहीं पूछताछ करनी चाहिए थी।
जी राजीव, एक बात तो बिल्कुल स्पष्ट है और इस तरफ इशारा भी हो रहा है कि श्रद्धा के मर्डर के पीछे अकेले आफताब जिम्मेदार नहीं है, उसके माँ बाप भी जिम्मेदार हैं, क्योंकि उसके माँ बाप को मालूम था कि बेटे की मानसिक प्रवृत्ति कैसी है। इसी बीच एक और बड़ी खबर बता दें, हमारे तमाम सहयोगी हमारे साथ बने हुए हैं, उनका भी रुख करेंगे। Shraddha murder case में आफताब की दो महिला दोस्तों के बयान भी पुलिस द्वारा दर्ज किए गए हैं। हत्या से पहले और बाद में भी संपर्क में थी ये दोनों महिला दोस्त आफताब की। दोनों फीमेल फ्रेंड्स ने आफताब से दोस्ती की बात भी कबूल की है दोनों फीमेल फ्रेंड्स का आफताब से रिलेशनशिप से इनकार करने की बात सामने आई है। दोनों लड़कियों से आफताब डेटिंग ऐप के जरिए मिला था और उसके बाद ये दोस्ती आगे बढ़ी थी। हालांकि पूछताछ में इन दोनों लड़कियों ने रिलेशनशिप की बात से इनकार किया है। मतलब डेटिंग ऐप के जरिए ये दोनों लड़कियां आफताब से मिली, आफताब की दोस्त थी, लेकिन क्या आफताब और इन लड़कियों के बीच कोई संबंध था, क्या कोई रिलेशनशिप था, उससे इन दोनों लड़कियों ने इनकार किया है। तो लगातार मुंबई में भी इस पूरे मामले को लेकर पुलिस का एक्शन जारी है और ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं। आफताब की दो फीमेल फ्रेंड्स के पुलिस ने बयान दर्ज किए हैं। राजीव लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। राजीव, अब लगता है कि मुंबई की पुलिस इस पूरे मामले में एक्टिव हुई है जब इतनी किरकिरी हो चुकी है। आफताब की इन दोनों फ्रेंड्स के जो बयान दर्ज किए गए हैं उसमें और क्या क्या बातें सामने आई हैं?
बिल्कुल देखिए, तीन से चार दिन पहले आफताब के दो महिला दोस्तों को बुलाया गया था और ठीक मेरे पीछे ये जो डिटेक्शन ब्रांच का दफ्तर है यहीं पर उनका बयान दर्ज किया गया था, जिसमें दिल्ली पुलिस के सामने पूछताछ के समय उन लड़कियों ने डेटिंग ऐप के जरिए मुलाकात की बात कबूल की, दोस्ती की बात कबूल की। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह कि श्रद्धा की हत्या अट्ठाईस अठारह मई को हुई थी। अठारह मई के बाद भी आफताब इन लड़कियों के संपर्क में था, एक दोस्त के तौर पर वो उनसे चैट करता था, बातचीत करता रहा, लेकिन श्रद्धा को लेकर कभी कोई जानकारी नहीं दी। लेकिन इन लड़कियों ने यह भी कहा कि किसी तरह का कोई रिलेशनशिप नहीं था, सिर्फ एक नॉर्मल फ्रेंड थे, जैसे नॉर्मल फ्रेंड बातचीत करते हैं, चैट करते हैं, उसी तरह का रिलेशन था। फिलहाल इन लड़कियों का बयान दर्ज किया गया है आफताब के दोस्त के तौर पर। लेकिन यहां एक बहुत महत्वपूर्ण बात है कि जिस तरह के शुरुआत में जानकारी आई थी, कई गर्लफ्रेंड्स थी, उस बात को सिरे से खारिज किया इन लड़कियों ने। इन्होंने सिर्फ आफताब को लेकर जो इनके पास में उसके रवैये को लेकर, बिहेवियर को लेकर जानकारियां थी, वो जरूर उन्हें मुहैया कराई, कुछ चैट्स भी अवेलेबल कराए हैं। इस तरह की बात भी दिल्ली पुलिस के सूत्रों से मिली है, जो दिल्ली पुलिस इस वक्त वसई विरार वसई विरार में मौजूद है, माड़ीपुर पुलिस थाने के अंतर्गत उनके सहयोगियों के साथ में मिलकर बयान दर्ज कर रही है। दूसरी बड़ी बात यह है कि आपको यह बता दें, कल जब श्रद्धा के पिता से हमने बात की तो श्रद्धा के पिता ने बहुत बड़ा सवाल उठाया। उन्होंने कहा कि जब तुलिंज पुलिस में इस तरह की शिकायत दी गई थी कि उनकी बेटी को जान का खतरा है, आफताब टुकड़े टुकड़े करके फेंकने की बात कर रहा है, तो जब उन्होंने माणिकपुर पुलिस थाने में मिसिंग की शिकायत दर्ज कराई, उस वक्त यहां की पुलिस ने उन्हें इस बात की जानकारी ही नहीं दी थी कि इस तरह से उनकी बेटी ने कोई शिकायत दिया था।
जी नहीं, जाहिर सी बात है कि जब शिकायत की गई थी, भले ही शिकायत वापस ली गई हो, लेकिन क्या पुलिस अगर चाहती तो क्या काउंसलिंग के लिए दोनों को साथ नहीं रख सकती थी?
और आफताब के पिता माता पिता पर सीधे तौर
क्या उनके माता पिता से, यानी कि श्रद्धा के माता पिता से भी तो इस बारे में बात कर सकती थी? इसको लेकर फिलहाल तो छानबीन हो रही है, तो आगे बात निकलकर सामने आ गई। एक बार फिर से चलते हैं अभय के पास। अभय, आपके पास और ताजा अपडेट किया, और साथ ही बताइएगा कि जो बयान दर्ज किए जा रहे हैं, जो अलग अलग लोग हैं जो श्रद्धा के संपर्क में थे या फिर वो आफताब के संपर्क में थे, इससे इस केस में किस तरह की मदद मिल रही है?
देखिए, बिल्कुल बड़ी मदद मिल रही है। पुलिस ये लगातार कह रही है कि हर वो लोग, चाहे वो करण की बात करें या फिर करण के अलावा जितने वो दोस्त हैं जिनसे आफताब संपर्क में था, क्योंकि आफताब की भी एक चैट निकलकर सामने आई थी, वो अपने कॉमन फ्रेंड से बात कर रहा था सितंबर के महीने में कि मेरी श्रद्धा से बात करा दो, और इसी तरीके से श्रद्धा की चैट भी कई सारी निकलकर सामने आई है। इन सभी के बयान अतुल बेहद जरूरी हैं, क्योंकि पुलिस के पास कन्फेशन के अलावा जो हड्डियां हैं वो तो C F S L C F S L जांच में पता चलेगा, लेकिन इन सबके बयान बता पाएंगे कि आखिरकार कंडक्ट किस तरीके का था आफताब का।
बिल्कुल, देखिए जिस तरीके से जो श्रद्धा और आफताब का कॉमन फ्रेंड था उससे जो चैट है वो निकलकर सामने है, जिसमें मर्डर के बाद आफताब ये पूछ रहा है कि वो श्रद्धा से मिलना चाहता है, श्रद्धा कहाँ है, ये तमाम जानकारी लेने की कोशिश कर रहा है। यानी कि वो ये बता रहा है कि उसका श्रद्धा से काफी दिनों से कांटेक्ट नहीं हुआ है, वो उससे मिलना चाहता है और जिस तरीके से पहले दोस्ती थी वैसे ही उससे रखना चाहता है।
जी
लेकिन तब तक आफताब श्रद्धा।
बिल्कुल अब है, और ये मल्टीपल डेटिंग करता था, लगातार जांच में बातें सामने आ रही है। आप बने रहिएगा। इसी बीच एक और बड़ी खबर बता दें, पुलिस को शिकायत के बाद आफताब ने ठिकाने लगाए बॉडी पार्ट्स। शिकायत के बाद तेजी से ठिकाने लगाए बॉडी पार्ट्स। बारह अक्टूबर को मानिकपुर पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज हुई थी। अठारह अक्टूबर को आफताब के पास पुलिस का फोन आता है। फिर छब्बीस अक्टूबर को पहली पूछताछ से पहले वो बॉडी पार्ट्स ठिकाने लगाने के लिए जाता है। हालांकि पहले ये बातें निकलकर सामने आई थी कि आफताब ने अठारह दिन के भीतर बॉडी पार्ट्स ठिकाने लगाए थे, लेकिन अब ये नया अपडेट आया है इस मामले में।
ये अपने खेत में दो हज़ार मछलियां पाल के हर छह महीने में तीन लाख तक कमा रहे हैं। आपको भी ये करना है, इनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
और हमारे तमाम सहयोगी लगातार अलग अलग इलाकों से हम तक अपडेट पहुंचा रहे हैं। राजीव, अभय, अतुल और कुमार सोनू, आप कुछ कहना चाह रहे हैं?
तो सोनू कुछ कहना चाह रहे हैं, सोनू कुछ कहना चाह रहे हैं।
कहिए कुमार सोनू। कुमार सोनू अपनी बात रखिए।
देखिए, मेरे पास एक खबर आ रही है, एफ एस एल सूत्रों से पता चला है कि जब दिल बिल्कुल आ, मेरे पास जब आ, खबर ये आई है कि दिल्ली पुलिस जब आफताब को लेकर एफ एस एल पहुंची तो शुरुआत में जो उसके टेस्ट किए गए लाइक बी पी और आ, जो आ, बाकी जो छोटे छोटे टेस्ट किए जाते हैं, तो शुरू में उसका बी पी नॉर्मल से कम था। आफताब का बी पी थोड़ा नॉर्मल से कम था, लेकिन जब आ, नॉर्मल हुआ तो उसके बाद जो है उसकी काउंसलिंग की गई। दूसरी बात, जो आज फाइनल राउंड होना है पॉलीग्राफ टेस्ट का, वो तकरीबन आठ घंटे तक चल सकता है, ये मान के चल रही है एफ एस एल की टीम भी। जो मेरे पास खबर आ रही है वो ये कि तकरीबन सात से आठ घंटे तक जो पॉलीग्राफ का फाइनल राउंड है आफताब का, वो चल सकता है। तो यानी कि आज के टेस्ट में देर हो सकती है। जी।
बहुत महत्वपूर्ण जानकारी कुमार सोनू आपने दी है।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India T V news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।